चुनाव नजदीक आते नहीं है कि नेताओं को धार्मिक स्थलों की याद आ जाती है। वो मंदिर भी जाते हैं, मस्जिद भी जाते हैं, गुरुद्वारे भी जाते हैं और तमाम ऐसे धार्मिक स्थल पर जाते हैं जहां पर वोट बटोर सके। ऐसे में हिमाचल चुनाव और गुजरात चुनाव नजदीक है। इन चुनावों को देखकर ये ऐसा कहा जा रहा है कि तमाम राजनीतिक पार्टियों ने तैयारी शुरू कर दी है। जब जब राजनीतिक पार्टी के नेताओं को अगर गरीबों की याद आती है, पिछड़े वर्ग के लोगों की याद आती है, तो समझ लीजिए चुनाव निकट है। हिमाचल चुनाव से पहले प्रियंका गांधी जो है मंदिर में जाती हैं, भगवान के दर्शन करती हैं, जो कि अच्छी बात है। किसी काम की शुरुआत अगर भगवान के आशीर्वाद से किया जाए तो इससे बेहतर बात कोई नहीं होती। लेकिन क्या प्रियंका गांधी इसी तरह से आगे भी काम करती रहेंगी? गुज-, अ, हिमाचल चुनाव से पहले प्रियंका गांधी हिमाचल में इस वक्त एक्टिव दिखती नजर आ रही है। तो राहुल गांधी की भारत जोड़ो यात्रा, जिसमें उन्होंने भारत जोड़ो यात्रा से अपनी स्थिति को मजबूत किया है, पार्टी की स्थिति को मजबूत किया है। और तो और ये तक देखा जा रहा है कि चुनावों से पहले कांग्रेस पार्टी अगर हिमाचल में इतने बड़े तरीके से एक्टिव हुई है तो इसके पीछे का एक राज ये भी है कि पिछले चुनावों की भरपाई को वो ज़रूर करना चाहती है, क्योंकि अभी तक के चुनावों में कांग्रेस पार्टी को बैक टू बैक जिस तरह से हार का सामना करना पड़ा है, ये कांग्रेस पार्टी के लिए सबसे खराब रेशो रहा है। ऐसे में गुजरात हिमाचल चुनाव में एक बड़ी जीत हासिल करके कांग्रेस पार्टी 2024 पर पूरा फोकस करती नजर आ रही है। हालांकि जब हिमाचल पहुंचती हैं प्रियंका गांधी तो जमकर बीजेपी पर निशाना साधती हैं और बीजेपी को घेरते हुए बताती हैं कि आज हिमाचल के मुद्दे हैं क्या, लेकिन कभी भी बीजेपी ने वहां के युवा, वहां के यंगस्टर या वहां पे बात करें महिला या और लोगों का ख्याल नहीं रखा है। हिमाचल पहुंचने के बाद किस तरह बीजेपी पर जमकर बरस रही है प्रियंका गांधी, देखिए इस वीडियो को।
अगर आप देखें तो ये पांच साल जो बीते हैं, इसमें भाजपा की सरकार ने आपके लिए क्या किया? और मैं ये इसलिए नहीं कह रही हूं कि ये चुनाव है तो आलोचना करनी ही है, कि ये चुनाव है हम इस तरफ हैं वो उस तरफ है तो हाँ उनकी बुराई करनी है। नहीं, मैं एक वास्तविकता आपको बताना चाहती हूं। कर्मचारियों को लीजिए, आपके प्रदेश में तकरीबन दो लाख कर्मचारी हैं। आज कहाँ है? धरने पे बैठे हैं, महीनों से धरने पे बैठे हैं, सरकार का एक प्रतिनिधि नहीं आया। और धरने पे क्यों बैठे हैं? मैंने पूछा, अभी यहाँ आने से पहले मैं रुकी थी, उनसे बातचीत हुई।
क्योंकि उनको पेंशन नहीं मिल रहा है। ये पेंशन किसने हटवाया? भाजपा की केंद्र सरकार ने हटवाया। जब पेंशन को, पुराने पेंशन को देने की बात होती है तो क्या जवाब मिलता है इनसे? कहते हैं पैसा ही नहीं है, आप सब ये कहते हैं इकोनॉमी खराब हो जाएगी, पैसा नहीं है हमारे पास। अच्छा, आपके पास कर्मचारियों के पेंशन के लिए पैसा नहीं है, लेकिन बड़े-बड़े उद्योगपति मित्र जो हैं आपके, उनके लोन आप माफ कर देते हैं, उनको तमाम पीएसयू पकड़ा देते हैं, उनको कोल्ड स्टोरेज दिलवा देते हैं, सेब के दाम, फसल के दाम वो तय करेंगे। और जो मेहनत कर रहा है कर्मचारी, उसके लिए आपके पास ना समय है और ना आपके पास पैसा है, और आप अपने मुंह से कहते हैं ये। तो मैं पूछना चाहती हूं कि इस प्रदेश के भविष्य का क्या होगा अगर एक ऐसी सरकार चलेगी जो कर्मचारी को नहीं मानती, उसका सम्मान नहीं करती, लेकिन सिर्फ अपने बड़े-बड़े उद्योगपति मित्रों का सम्मान करती है। चलिए, कर्मचारियों की बात हुई, अब युवाओं की बात करते हैं। युवाओं की क्या हालात है यहाँ? तिरसठ हजार से ज्यादा सरकारी नौकरियां खाली पड़ी हुई हैं, पद खाली हैं, पांच सालों से खाली हैं, भरे नहीं जा रहे हैं। नौजवान बेरोजगार हैं, यहाँ पे बहुत सारे पढ़े लिखे नौजवान हैं। मैं जिस जिस से मिलती हूँ, बीए पास, एमए पास, नौकरी है, रोजगार है, नहीं है जी, यही जवाब मिलता है। तो जो अपने भविष्य के लिए एक नौजवान ये उम्मीद नहीं रख सकता, जो मेरी नौजवान बहनें पढ़ती हैं, लिखती हैं, आप सब उनको, उनकी परवरिश करते हैं, मेहनत से पढ़ाते हैं, लिखाते हैं, लेकिन वे उम्मीद ही नहीं कर सकते कि उनको नौकरी मिलेगी। तो कैसी सरकार है ये? न महिलाओं के लिए कुछ है, न युवाओं के लिए है, न कर्मचारियों के लिए है। बागबानों को देखिए, आज जैसे मैंने कहा, फसल के दाम, सेब के दाम, आप यहाँ पे टमाटर उगाते हैं, मशरूम उगाते हैं, इस सब के दाम बड़े-बड़े उद्योगपति तय करेंगे। आपको अपने फसल का दाम नहीं मिलना चाहिए। इसी तरह से छोटे व्यापारियों को देखिए, छोटे व्यापारी से पूछिए क्या आपकी तरक्की हुई है पांच सालों में? सब सर हिलाएंगे, तरक्की नहीं हुई। तरक्की इसलिए नहीं हुई क्योंकि जीएसटी लागू हुआ, कोरोना आया, कोरोना में सहायता नहीं हुई आपकी, लेकिन हाँ पीपीपी, पीपीई पे घोटाला जरूर हुआ।
युवा को रोजगार नहीं दिया, लेकिन पुलिस भर्ती में आपने घोटाला किया, यूनिवर्सिटी के इम्तिहानों में आपने घोटाला किया। तो ये सरकार है पिछले पांच सालों से, किसी का फायदा नहीं हुआ है। ये कहते हैं ना कि ये रिवाज बदलना चाहते हैं, मैं तो कहती हूं रिवाज आपने बदल दिया। जो कांग्रेस की सरकार यहां थी, जो सरकारें थी, इतने समय से जो मुख्यमंत्री थे, चाहे वो वाई एस परमार जी हों, चाहे वो रामलाल ठाकुर जी हों, चाहे।
ये वीडियो आपने देखा जिसमें प्रियंका गांधी ने जमकर बीजेपी की क्लास लगाई है। हालाँकि अगर बात करें तो प्रियंका गांधी ने चुनाव से पहले जिस तरह से एंट्री हिमाचल में की है, इसका कितना फर्क इन्हें पड़ेगा या कितना कांग्रेस पार्टी का वोट प्रतिशत बढ़ेगा, ये तो अभी नहीं कहा जा सकता, लेकिन ये ज़रूर कहा जा रहा है कि प्रियंका गांधी ने हिमाचल आने में देर ज़रूर कर दी है। अगर दो महीने पहले हिमाचल में एंट्री की होती तो शायद बहुत बड़े हद तक प्रभाव पड़ता, लेकिन चुनाव की तारीख सर पर है और कुछ महीनों पहले अगर प्रियंका गांधी यहाँ आ रही हैं तो सोच सकते हैं कि कांग्रेस पार्टी कहाँ-कहाँ कमियों में देखने को मिल रही है या कांग्रेस पार्टी कहाँ-कहाँ गलतियां कर रही हैं। तो आने वाले समय में हिमाचल में कांग्रेस पार्टी का रोल क्या रहेगा या कितनी सीटें वहां पर निकाल पाएगी, ये तो अभी नहीं कहा जा सकता, लेकिन कांग्रेस पार्टी जिस तरह की तैयारी करती है, जिस तरह चुनाव में उतरती है, बहुत महीनों पहले अगर उतर जाए तो शायद इसका रिजल्ट और पहले आता नजर आएगा। अब गुजरात में क्या कांग्रेस पार्टी आम आदमी पार्टी और बीजेपी को पछाड़ पाएगी, एक सबसे बड़ा सवाल रहेगा। और सवाल हिमाचल का रहेगा कि हिमाचल में इस बार किन राजनीतिक पार्टियों के बीच टक्कर रहेगी, क्योंकि गुजरात में इस बार आम आदमी पार्टी वर्सेस बीजेपी देखने को मिल रहा है, लेकिन क्या हिमाचल में इस बार कांग्रेस वर्सेस बीजेपी रहेगा या फिर हिमाचल में भी बीजेपी वर्सेस आम आदमी पार्टी देखने को मिलेगा। आज के लिए इतना ही, आपसे फिर दोबारा मुलाकात होगी, तब तक के लिए इजाजत दीजिए, नमस्कार।